2024 लोकसबाद चुनाओं की घड़ी नजदीक आती जा रही है और इसी घड़ी में लगातार अलग-अलग राजनितिक दल अलग-अलग अपने पैत्रे भी चलते हुए दिखाई दे रहे हैं कुछ किसी के साथ गड़बंदन करना चाते हैं तो कोई गड़बंदन का हिस्सा नहीं बनना चाते हैं देश में इस वक्त दो बड़े गड़बंदन NDA और India Alliance के नाम पर दो बड़े गड़बंदन अल्रेडी हैं इसके अलावा जो और राजनेतिक दल हैं वो किसके साथ जाएंगे इस पर सभी की नजरे हैं वहीं आज मायवती ने ये तैय कर दिया है कि वो किसी के साथ गड़बंदन में नहीं जाएंगी कि वो अकेले चुनाओ लड़ेंगी हलाकि चुनाओ लड़ने के बाद जीतने के बाद क्या चीज़ें होती हैं तब कि तब चीज़ें देखी जाएंगी इसका क्या पोलिटिकल इंपक्ट हो का मैस्वत लखनों में हूँ और लखनों के जो तमाम सम्मानित लोग हैं वो इस कि इंडियलाइंस का जो एक हिस्सा है अकले शादो वो नहीं चाहते थे कि कि किसी भी तरिके कुछ से गड़बंदा लो इन तमाम चीज़ों के बीच में मयावती का ये स्टैंड कैसे दिखते हैं मयावती का जो सोच है वो विकाव सांसत जैसे लोग होते है ना इससे उनका पालिटियों की अपेच्छा करत कुछ पालिटियों में लंबा लेंदेन होता है तो मयावती का सेंबल यह है कि हम पहले जीत लें इसके बाद कोई सरकार बनती उसमें हमारा रोल बनाने मयावती की दवाव कराजित करती है आप कैसे देखते हैं सर पुलिटिकल एनलिस्ट अब आप कैसे देखते हैं इन तमाम चीज़ों को क्या लगता है कि इसका कोई पुलिटिकल इंपक्ट जो दो इलाइंस अलरेडी है उन पर क्या कोई पुलिटिकल इंपक्ट पड़ेगा या एक नए तरीके की चाल है जिसका अलग कोई एक राजनाटिक इंपक्ट है देख दिरास हो चुके हैं हतास हो चुके हैं और सब बिपक्ठी नेताओं के दल जो भी है टिर्णवों कंग्रेस हो गए आपके आरजेटी हो गए जड़्टियू हो गए आपके समाजवाधी पार्टी हो गए कांग्रेस हो गए एक जो इंडिय एलाइंस का है तो जो है निश्चित तोर पे जो है जो दलितों का ओट है वो अकेले मायावती के पास लगभग जो दलितों में खास तोर पे उनकी बिरादिरी के लोगों का जो है उनके पास ओट बैंक जो कैडर ओट है वो मिल रह जाएगा लेकिन जो हैश्ञें बहुति के साधने में बड़ा दिक्त्त होगी मुझे लगता है पर लड़ेंगी निसी तोर पे वो सभी पार्टियों के जित्ते हुए कंडिडेटों को हराएंगी. यह फाइदा किसका होगा? यह फाइदा भारती जन्ता पार्टी को पूरी तरह से होगा. यह इसलिए कि जो है जो डलित और पिछडे लोग है जो PDA है जो PDA अखले सियादों कहते है या अज़श जढी आरजइर्वे के लोग है कंगरेस के है वो सभी लोग जो है पच्छासी परसंट की ज़हBen जखा टामिरदारी करते हैं और उनको जो है अगर यह जो वोड बैंक है इनका इनका जो है काफिे अच्छा बैंक है ज़ो है जलितों में जो है खासique माय वती जी कि परादरी का तो उस से उसके बिखराव से कहीं न कहीं जो है अन्य पार्ट वा बिखराव होगा आप सर कैसे देख रहे हैं आप सर अपना पर शुबनाम बताइए जो आज हुआ उसका इंपक्ट राजनेतिक तोर पर आप कैसे देखते हैं और क्या जो समाजवादी पार्टी नहीं चाहती थी कि वो नुकसान देगी हाँ नुक्सान तो शूर होगा थोड़ा सा मयवती जी कि क्या है कि उनका कुछ वो जिती टाइप है वह सपा के विए से समाज का नुक्सान कर रहे हैं अगर समद्उपा जूरती तो इसका फाइदा इंडिया एलाइंस को होता और शूर था और इंडिया ऐ होती जी के समाज के लिए फायदे बंद होता है वो अपने समाज का आहित कर रहे हैं या नजूर के अज़र कुछ लोग तो ऐसे भी देख रहे हैं कि मतलब जैसे अभी जिसके हमने जैसे पहले बात की तुरूने का भाजपा का फायदा होगा तो एक तरीके से सपा नहीं चाह लड़ा तो एक तरीके सपा की भी सपा भी आज की तारीक में खुछ है भाजपा भी आज की तारीक में चुछ है पर लोग सफा चुनाओ पर जो रिज़ट आएगा उसमें किसका फायदा होगा क्योंकि अगर सपा और बस्पा एक साथ दूरती लाइंस बनता जिसकी वह श् पर इसका पड़ता है कि बीजे पे इंडिया अलाइंस की पचास हिटें यूपी मेर्स से निकलते हैं और इसके वए से बहुत कम बस्पा तो बिलकुल जीरोप होगी क्योंकि उसके पास और कोई नहीं है पर वह कह रही है उन्होंने जब जब गडबंधन किया तब तब उनको नुकसान हुआ और लगातार उनका वोट लोंको ट्रांस्पर हो जाता है और जो गडबंधन के दल हैं गडबंधन के दलों का वोट बस्पा को ट्रांस्पर आप लगता ही नभी 2019 में आपके आपनी देखा कि जो सफ़ा बस्पा का गडबंधन था उसकी वएस सबकू बस्पा को हुआ था और वह फायदा उस फायदा तक नहीं पहुंच पया जो होना चाहिए था कि लोगों कि अपनी एक नाकामी का लीजिए कि यह लोग घर बैठ गए थे कि नहीं हम तो जीत रहे हैं तो वह समाज का नुक्षान करते हैं लोग एक साथ नहा करके हमेज़ा कलग तरीका होता है एक प्रेशर पॉलिटिक्स चल लिए जो आज की डेट में वह भी रही हो अख्लिश जी की आप से आपका शुब नाम आर्विन कुमार नाम है मेरा जी जो सब कुछ हुआ आप तमाम चीज़ें सुन भी रहें कैसे देखते हैं पहली आपकी प्रक्रिया आम नागरी के हिसाब से क्या देखता है 2024 की चुनाओं के इंपक्त में अगर मायावती जी की चुनाओं लड़ती है अकेले हो करके तो इसमें भाजपा का नुक्सान होगा क्योंकि 18 परसंट जो जलित ओट है मायावती का एक मुस्त वो लोगसभा चुनाओं में कहीं कहीं फ्लोटिंग ओट के रूप में काम करता है अगर मायावती जी किसी और के साथ रहती है तो और अगर मायावती जी अकेले चुनाओं लड़ेंगी तो इससे भाजपा का नुक्सान होगा जानी कि जो हम लोग पिछले दिनों या पिछले चुनाओं में जिस बात की बात कही चारी की लाभारती वर्ग वह जो भाजपा की तरफ आए अकेले लड़ेंगी तो मायावती तरफ रहेगा एस अगर मायावती जी अकेले लड़ेंगी नो 9% वो भाजपा के पाले में जाएगा और इससे भाजपा का फायदा होगा इन सब में कॉंग्रेस की जो मंशा थी वो तो कहीं न कहीं अधूरी रह गई कॉंग्रेस जो चाह रही थी अंदर खाने की बसपा साथ आ जाए फिर वो अपने को उसका ये मानना है कि भाई पुराना जो पारंपरी कोड मुसल्मानों को उसके साथ है तो मुसल्मान और ये दलित ले करके वो साथ में और कहीं न कहीं एंडिये को पिछाड़ने की कोशिश में थी लगता है कॉंग्रेस का कहीं न कहीं नुकसान है इसमें भाजपा का भी नुकसान है और मायवती का खुद का भी नुकसान है फाइदा किसी का नहीं है फाइदा किसी का नहीं है मायवती जी अगर किसी के साथ आएंगी तो मायवती जी का फाइदा है दर्वाइदा क किसी का नहीं है। इसमें नुख्सान केवल और केवल भाजबाता है। अब भी इस तरीके से इस बात से वाकिव रहा हैं? ये ना, मैं नहीं सहमत हूँ पर के साथ आने हुआ अने जब एक साथ आये हैं तो फायदा इनका वुआ सभा बस्पा का हुआ भाजबा का नुक्सान हुआ है और अगर एक साथ रहे होते तो शूर उत्तर प्रदेश में समिकर्ण कुछ लोग सभा का अलग होगा तो बिल्कुल देखे यह लखनों के लोग हैं जिनको आपने सुना और अलग-अलग तरीके का मत है कुछ का यह मानना है कि इस गड़बंदन से कॉंग्रेस पार्टी को इस गड़बंदन ना करने से कॉंग्रेस पार्टी को एक तरफ नुक्सान हुआ है वहीं कुछ का यह मानना है कि अब वोटों का बिखराओ जो दलित वोटों का बिखराओ वो नहीं हो पाएगा और पूरा वो जब बस्प ABP गंगा खबर आपकी जबापकी